Hello and good morning everyone. आज के इस लेक्चर में हम सॉलिड स्टेट फिजिक्स को ही कंटिन्यू रखेंगे और आज का हमारा जो टॉपिक है वो electrical conductivity के ऊपर रहने वाला है। और ये जो टॉपिक है वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आने वाले लेक्चर्स के लिए भी ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है क्योंकि आगे इसका यूज होगा यहाँ पे जो हम रिजल्ट निकालेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले हम थोड़ा सा बात करेंगे इससे पहले वाले लेक्चर्स के ऊपर जहाँ पे हमने थर्मल कंडक्टिविटी के बारे में पढ़ा था। तो थोड़ा सा थर्मल कंडक्टिविटी के ऊपर बात करते हैं, उसके बाद आते हैं वापस electrical conductivity के ऊपर। तो थर्मल कंडक्टिविटी में हमने माना था कि अपने पास कोई एक मेटल की रोड है, ये अब हमने मान लिया मेटल की रोड है और इसका ये जो एंड है इस एंड को हमने यहाँ पे हीट कर दिया। तो इस एंड को जब मैं यहाँ पे हीट करूँगा तो हम देखेंगे कि ये दूसरे वाला जो एंड है वो भी हीट होना धीरे धीरे स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि अपने को पता है जो हीट का फ्लो है वो हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की तरफ होता है। ठीक है, अब क्वेश्चन ये है कि यहाँ से हीट फ्लो होके इस तरफ गई कैसे, मतलब यहाँ पे हीट का कैरियर कौन था? तो हीट का कैरियर यहाँ पे फोनोन था और दूसरा इलेक्ट्रॉन था। इलेक्ट्रॉन और फोनोन के कारण हीट हाई टेम्परेचर से, यहाँ पे लिख देता हूँ हाई टेम्परेचर, हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की तरफ मूव करके गई। अब क्वेश्चन ये है कि फोनोन का कितना कंट्रीब्यूशन था और इलेक्ट्रॉन का कितना कंट्रीब्यूशन था, तो ये डिपेंड करता है मटेरियल के ऊपर। क्या अगर अपने पास इंसुलेटर मटेरियल है तो वहाँ पे फोनोन का कंट्रीब्यूशन ज़्यादा होता है और इंसुलेटर में इलेक्ट्रॉन होते ही नहीं, अपने पास फ्री इलेक्ट्रॉन होते ही नहीं है, तो फोनोन का कंट्रीब्यूशन होता है सारा का सारा। जैसे अपने पास लकड़ी होती है, लकड़ी को जब हम हीट करते हैं तो लकड़ी का जो दूसरा एंड है वो भी हीट अप हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे जो हीट ट्रांसफर करता है वो किसके कारण होती है, फोनोन के कारण होती है। फोनोन के ऊपर हमने ऑलरेडी लेक्चर अपलोड कर रखा है, तो अब अगर आप वो जानना चाहते हैं तो phonon by constant pagl search कर सकते हैं, यूट्यूब पर आपको मिल जाएगा। उसके बाद अगर मैं बात करूं किसी दूसरी मटेरियल की, मान लिया कोई कंडक्टर, आ, कोई कंडक्टर मटेरियल है, उसको मैं हीट करता हूं तो वहां पे जो हीट का फ्लो है वो दो चीज़ों के कारण होगा, एक तो इलेक्ट्रॉन के कारण होगा और दूसरा क्या, फोनोन के कारण। ठीक है, अब क्वेश्चन ये है कि इलेक्ट्रॉन के कारण कितना होगा, फोनोन के कारण कितना होगा। तो अगर मैं कंडक्टर की बात करूं, मेटल्स की बात करूं, तो मेटल्स में फ्री इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होते हैं और फोनोन कम होते हैं। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का कंट्रीब्यूशन बहुत ज़्यादा होता है और फोनोन का कंट्रीब्यूशन बहुत कम होता है इलेक्ट्रॉन के कंपेयर में। तो हम फोनोन का कंट्रीब्यूशन मेटल के अंदर नेग्लेक्ट कर देते हैं। ठीक है, ये बात हुई किसकी, थर्मल कंडक्टिविटी की। अब बात करते हैं वापस electrical conductivity की। तो अब हमने मान लिया अपने पास ये क्या है, एक मेटल की रोड है। ठीक है, कोई भी अपने पास एक कंडक्टर वायर है, उस कंडक्टर वायर को हमने उठा के इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दिया। तो जैसे ही इस कंडक्टर वायर को मैं ई फील्ड के अंदर प्लेस करूंगा, E field in the sense electric field, electric field में प्लेस करूंगा तो क्या होगा, इस वायर के अंदर चार्ज का ट्रांसफर होना स्टार्ट हो जाएगा। अब क्वेश्चन ये है कि इस वायर में चार्ज का ट्रांसफर क्यों हो रहा है, इसमें चार्ज का कैरियर कौन है। मतलब हमने हीट में देखा था, हीट का कैरियर कौन था अपने पास, एक तो इलेक्ट्रॉन था, दूसरा फोनोन था। अब क्वेश्चन यहाँ पे भी ये है कि यहाँ पे जो चार्ज ट्रांसफर हो रहा है वो किसके कारण हो रहा है, यहाँ पे चार्ज का कैरियर कौन है। तो यहाँ पे जो चार्ज का कैरियर है वो अपने पास क्या है, इलेक्ट्रॉन है। ठीक है, तो फोनोन का कंट्रीब्यूशन नहीं होता है electrical conductivity के अंदर, ओनली ऑन फ्री इलेक्ट्रॉन का कंट्रीब्यूशन होता है। फ्री इलेक्ट्रॉन के कारण ही अपने पास जो चार्ज होता है वो एक जगह से दूसरी जगह फॉलो करता है।
अब फोनोन का कंट्रीब्यूशन क्यों नहीं होता? क्योंकि फोनोन अपने पास एक न्यूट्रल पार्टिकल होता है, ठीक है, और ये हीट को ही कंडक्ट करता है, ये चार्ज, चार्ज को कंडक्ट नहीं करता, ये इसका हम रीजन दे सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे इसका जो मैथमेटिकल पार्ट है उसके ऊपर चलते हैं। तो इसका मैथमेटिकल पार्ट कुछ इस टाइप से रहने वाला है। हमने क्या किया, यहाँ पे हमने जो मेटल है, मेटेलिक कंडक्टर है या वायर है, उसको इलेक्ट्रिक फील्ड में प्लेस किया है। वायर के अंदर क्या है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स है, मतलब चार्ज पार्टिकल है। चार्ज पार्टिकल को जब हम इलेक्ट्रिक फील्ड में प्लेस करते हैं तो चार्ज पार्टिकल के ऊपर फोर्स कितना लगता है, मान लिया ये अपने पास इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई कर रखा है हमने, और इस इलेक्ट्रिक फील्ड में हमने ये एक चार्ज, क्या वो चार्ज प्लेस कर दिया, तो इसके ऊपर कितना फोर्स लगेगा इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण से, हम ये ट्वेल्थ क्लास में भी पढ़ते हैं, F equal to Q E, और चार्ज पार्टिकल क्या है अपने पास, इलेक्ट्रॉन है, तो फोर्स कितना लगेगा, एफ इक्वल टू क्यू की जगह क्या जाएगा, ई ई, ये फोर्स लगेगा चार्ज पार्टिकल के ऊपर, ठीक है। अब आपको बात करें न्यूटन सेकंड लॉ की, तो यहाँ पे लिखेंगे according to Newton second law, Newton second law क्या होता है, F equal to D P over D T, ठीक है। तो यहाँ पे एफ की जगह क्या रख सकते हैं हम, D P by D T रख सकते हैं, तो ये आ जाएगा D P by D T और इक्वल में स्मॉल ई कैपिटल ई, ठीक है। अब क्वांटम मैकेनिकली मोमेंटम क्या होता है अपने पास, क्वांटम मैकेनिकली मोमेंटम होता है P equal to H cut K, ये अपने पास मोमेंटम होता है, तो पी की वैल्यू हम यहाँ पे पुट कर देंगे तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा डी ओवर डी टी, ठीक है। और एच कट कांस्टेंट है, इसको बाहर निकाल लेते हैं, यहाँ पे हमने लिख दिया के और इक्वल में क्या है ई ई। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, ये जो एच कट है इसको उठा के इस तरफ ले आएंगे तो ये इस तरफ आ जाएगा, डिवाइड में आ जाएगा, ये आ जाएगा D K by D T equal to E E by H cut, ठीक है। अब इसको हमने बोल दिया इक्वेशन नंबर वन। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे हम, यहाँ पे ये जो dt है इस dt को भी उठा के इस तरफ लेके आ जाते हैं, तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा अपने पास dk तो इस तरफ रह जाएगा, इस तरफ आ जाएगा E E by H cut और साथ में आ जाएगा यहाँ से dt। अब अपने पास स्मॉल डी के की वैल्यू आई है, तो कंप्लीट के की वैल्यू निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसको इंटीग्रेट कर देंगे बोथ साइड। तो नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड, इंटीग्रेशन से डिफरेंशिएशन कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे भी इंटीग्रेशन से डिफरेंशिएशन कैंसिल हो जाएगा और साथ में क्या आ जाएगा, एक इंटीग्रेशन कॉन्स्टेंट आ जाएगा, वो हमने ले लिया यहाँ पे सी, ठीक है। तो k equal to क्या जाएगा, यहाँ से k equal to आ जाएगा E E by H cut और साथ में ये t और प्लस में c, integration constant. अब कोशिश करके ये जो अपने पास इंटीग्रेशन कांस्टेंट आया है c, c की वैल्यू पता कर लेते हैं। तो c की वैल्यू पता करने के लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे t equal to अगर मैं जीरो पुट कर दूँ तो अपने पास किसकी वैल्यू आ जाएगी, c की वैल्यू आ जाएगी। तो ये पूरी t t equal to zero put करूँगा तो ये पूरी की पूरी टर्म क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो ये आ जाएगा अपने पास, हाँ टी, टी की वैल्यू जब जीरो पुट कर रहे हैं तो ये के नोट ले लेते हैं और ये टर्म जीरो प्लस सी और सी की वैल्यू क्या आ जाएगी, ये आ जाएगी के नोट, ठीक है। अब ये जो सी की वैल्यू है वो कहाँ पे पुट करेंगे, इस इक्वेशन नंबर टू के अंदर पुट कर देंगे। तो पुट करने के बाद क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा K equal to E E T by H cut, और सी की जगह क्या पुट कर सकते हैं, प्लस के नोट, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में क्या करने वाले हैं, इस सी नोट को उठा के, हाँ सॉरी के को उठा के उस तरफ लेके जाएंगे तो क्या आ जाएगा, के माइनस के नोट, और ये वाली term as it is E E T by H cut. अब नेक्स्ट में क्या करेंगे, ये जो के माइनस के नोट है ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, यहाँ पे चेंज इन के को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे डेल के और इक्वल टू ये E E by T H cut, ठीक है। इसको हमने बोल दिया इक्वेशन नंबर थ्री। अब नेक्स्ट में हम क्या करेंगे, यहाँ पे अपने को ड्रिफ्ट वेलोसिटी का पता होना चाहिए। ड्रिफ्ट वेलोसिटी का मतलब जब हम किसी कंडक्टर पे या किसी वायर पे जब बाहर से इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करते हैं तो क्या होता है, जो इलेक्ट्रॉन है वो नेगेटिव पोटेंशियल से पॉजिटिव पोटेंशियल की तरफ ड्रिफ्ट करके जाता है, ठीक है। और जो ड्रिफ्ट वेलोसिटी होती है वो एक टाइप की एवरेज वेलोसिटी होती है, और इसका जो रिजल्ट है वो हम ट्वेल्थ क्लास के अंदर निकालते हैं, तो वो रिजल्ट हम डायरेक्ट यूज करेंगे। तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी क्या होती है अपने पास, E E tau by M. तो क्या होता है यहाँ पे रिलैक्सेशन टाइम, ये अपने पास क्या है, रिलैक्सेशन टाइम, और इसको हमने बोल दिया वी डी ड्रिफ्ट वेलोसिटी। या फिर इसको निकालने का एक दूसरा और मेथड है, वो भी मैं यहाँ पे बता देता हूँ। एक तो ये हम ट्वेल्थ क्लास में निकालते हैं तो यहाँ से निकाल सकते हैं, वो याद रख सकते हैं। दूसरा हम क्वांटम मैकेनिक्स के अंदर अगर हम बात करें तो अपने पास वेलोसिटी का कोई भी ऑपरेटर नहीं होता अपने पास, तो हम यहाँ पे किसका यूज करेंगे, जो मोमेंटम का ऑपरेटर है, मोमेंटम का यूज करेंगे। तो क्या होता है, मोमेंटम क्या होता है अपने पास, P equal to M V होता है, और यहाँ से अगर मैं v की वैल्यू निकालूं तो क्या आ जाएगी, v की वैल्यू आ जाएगी v equal to P by M, ठीक है। और क्वांटम मैकेनिकली मोमेंटम क्या होता है, ये क्वांटम मैकेनिकली मोमेंटम हमने यहाँ पे लिखा था एच कट के, तो ये आ जाएगा H cut K divide by M, ठीक है। ये हमने यहाँ से क्या निकाल ली, v की वैल्यू निकाल ली, k की वैल्यू अपने पास ये है, k की वैल्यू हम यहाँ पे लिख देंगे डेल के, ठीक है। तो ये डेल के की वैल्यू हम यहाँ पे पुट कर देंगे, फिर क्या आ जाएगी अपने पास, ये ड्रिफ्ट वेलोसिटी आ जाएगी, ठीक है। तो मैंने तो शॉर्ट में ही बताया था, डायरेक्ट ड्रिफ्ट वेलोसिटी का रिलेशन याद कर लेते हैं। तो अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करने वाले हैं हम, यहाँ पे हम यहाँ पे यूज करेंगे अपने पास जो करंट डेंसिटी का रिलेशन होता है, ये भी हम ट्वेल्थ क्लास में ही निकालते हैं। और करंट डेंसिटी का जो रिलेशन होता है वो क्या होगा, J equal to N E V D, ठीक है। और वी डी की वैल्यू हमने यहाँ पे निकाल ली, तो ये वी डी की वैल्यू हम यहाँ पे पुट कर देंगे, और ये सब हम करेंगे अगले सेक्शन के अंदर। तो अब अगर हम यहाँ पे ये वी डी की वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा अपने पास एन, एक ही यहाँ पे, एक ही यहाँ पे, ये आ जाएगा E square E by M और इंटू में टो, ठीक है। ये किसकी वैल्यू आ गई अपने पास, जे की वैल्यू आ गई। अब जब हम ओम्स लॉ पढ़ते हैं तो वहाँ पे हम एक और करंट डेंसिटी निकालते हैं, वो करंट डेंसिटी क्या होती है, अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ।
ओम्स लॉ ये क्या आ जाएगी, ये आ जाएगी अपने पास J equal to sigma E, ठीक है। और जे की वैल्यू हमने यहाँ पे निकाल रखी है, ई से ई, ये ई क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, और ये सिग्मा की वैल्यू आ जाएगी अपने पास, ये है एन ई स्क्वायर, ई से ई कैंसिल हो चुका है, डिवाइड बाय एम, और साथ में क्या है ये टो रिलैक्सेशन टाइम। ये हमने यहाँ पे electrical conductivity निकाल ली। अब हमने यहाँ पे ये जो सिग्मा की वैल्यू निकाली है इसका हम आने वाले लेक्चर्स के अंदर यूज करेंगे, और जो थर्मल कंडक्टिविटी की वैल्यू हमने निकाली थी पहले वाले लेक्चर में उसका भी हम यूज करेंगे। इन दोनों का यूज करके हम जो विडमान फ्रेंच लॉ होता है उसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। Thank you.